इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप मैसेंजर के कैमरा के परमिशन को कैसे इनेबल करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे स्क्रीन पे हम ओपन करते हैं तो जैसे हम हम ओपन करते हैं तो ये यहाँ पे allow Messenger access to your camera and microphone to take photos, record videos and more within the app. तो इसका क्या प्रोसेस है, इस वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक देखते रहें। अगर हम टर्न ऑन पे जाते हैं तो यहाँ पे इस तरह से देखने को मिल रहा है। तो हमको क्या करना है कि बैक आ जाना है और बैक आने के बाद अब क्या करना है कि जाना है सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पे जाना है ऐप्स, यहाँ पे दिख रहा है। हो सकता है दूसरे मोबाइल में ऐप्स मैनेजर होता है, ऐप्स मैनेजमेंट होता है, तो आपको क्या करना है ऐप्स पे चले जाना है। ऐप्स पे जाने के बाद आपको सेकेंड नंबर में मिलेगा मैनेज ऐप्स, तो इस पर आप क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जाना है और यहाँ पे आपको मैसेंजर टाइप करना है। जैसे मैसेंजर टाइप करेंगे तो आपको क्या करना है, ऐप परमिशन पे आ जाना है। जैसे आप ऐप परमिशन पे आएंगे तो इसके बाद आपको क्या करना है, कैमरा पे चले जाएंगे और कैमरा पे जाने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ से अलाउ कर देना है और अलाउ करने के बाद आपको क्या करना है कि आपको बैक आ जाना है और बैक आने के बाद आप फिर से मैसेंजर पे जाएंगे तो यहाँ पे आपकी कैमरा ओपन हो जाएगी, कैमरा चलते हुई होगी। तो यहाँ से आप जैसा कि हम आपको दिखा रहे हैं कैमरा का हमारा परमिशन इनेबल हो चुका है और कैमरा वर्क कर रहा है। तो यही इसका प्रोसेस है। अगर यहाँ पे वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।